कौन है devyani khobragade, जो विवादों में रहने वाली आईएफएस हैं और इनकी एक तस्वीर खूब वायरल हो रही है। तो वहीं दूसरी तरफ दुनिया भर में सोना के लिए अब आपाधापी क्यों मची है? क्या चाइना की वजह से दुनिया बहुत ज़्यादा सोना खरीद रही है? जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। विवादों में रहने वाली भारतीय विदेश सेवा अधिकारी devyani khobragade एक बार फिर से सुर्खियों में आई हैं। इस बार वो अपने पहनावे के लिए चर्चा का केंद्र बनी है। kambodiya में वर्तमान भारतीय राजदूत खोबरागडे ने अनोखे तरीके से देशवासियों को शुभकामनाएं दी। kambodiya में भारतीय दूतावास द्वारा सोशल मीडिया पर साझा की गई तस्वीरों में ये तस्वीरें देखने को मिल रही है। मीडिया रिपोर्ट्स में इस पोशाक को खमेर अप्सरा का पोशाक बताया गया है। एक्स पर kambodiya में भारतीय दूतावास की पोस्ट के अनुसार राजनयिक को खमेर संस्कृति और परंपरा की गहरी समझ है। उन्होंने देश के नए साल को चिन्हित करने के लिए सुरुचिपूर्ण तरीके से कपड़े पहने हैं। kambodiya में भारतीय दूतावास ने कहा कि हमारे सभी कंबोडियाई दोस्तों को खमेर नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। देवयानी 1999 बैच की आईएफएस अधिकारी हैं। वो महाराष्ट्र कैडर के रिटायर्ड आईएएस उत्तम खोबरागडे की बेटी हैं। 12 दिसंबर 2013 को वीजा धोखाधड़ी के आरोप में उन्हें अमेरिका में गिरफ्तार किया गया था। तब वो न्यूयॉर्क में भारत की डिप्टी काउंसिल जनरल थी। उनकी गिरफ्तारी से भारत और अमेरिका में कूटनीतिक तनाव उत्पन्न हो गया था। देवयानी का आरोप था कि उन्होंने अपनी घरेलू सहायिका संगीता रिचर्ड के वीजा आवेदन में गलत तथ्य दिया था। इसके अलावा उन पर आरोप था कि वो अपनी नौकरानी को कम मेहनताना देती है। बाद में उन्हें 2.5 लाख डॉलर के मुचलके पर जमानत मिली थी। हालांकि पूर्ण राजनयिक छूट मिलने के कारण वो भारत आ गई थी। एक भारतीय अधिकारी की गिरफ्तारी से भारत नाराज हो गया था और विदेश मंत्रालय ने इस पर कड़ी प्रतिक्रिया दी थी। इसके बाद वो एक बार फिर विवादों में आई जब उन्होंने सोशल मीडिया में बयानबाजी की। इसके बाद उन्हें काम से हटा दिया गया था। उन्होंने मीडिया को दिए एक इंटरव्यू में उस घटना के बारे में बातचीत की थी। विदेश मंत्रालय ने इसे आपत्ति जताते हुए खोबरागडे ने इस तरह के बयान देने से पहले अनुमति नहीं ली थी। हालांकि कुछ सालों बाद devyani khobragade को अक्टूबर 2020 में kambodiya में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। मुंबई के आदर्श सोसाइटी घोटाले में भी देवयानी का नाम आया था। महाराष्ट्र सरकार की ओर से उन्हें 10% कोटा के तहत आदर्श सोसाइटी में फ्लैट दिया गया था, जबकि उनके पास मुंबई में पहले से घर था। हालांकि मामले की जांच करने वाली सीबीआई ने न तो देवयानी और न ही उनके पिता से कभी पूछताछ की। हालांकि उनके पिता ने आदर्श घोटाले की जांच कर रहे 2 सदस्यीय जांच आयोग के सामने गवाही भी दी थी। यहाँ पर वहाँ की एक लोकल आर्टिस्ट भी दिख रही हैं जो भारतीय परिधान साड़ी में दिख रही हैं और हमारी राजदूत दिख रही हैं उनके परिधान में। वैसे अगर भूतकाल को हटा दें तो फिलहाल के लिए इन्होंने जो कदम उठाया है, ये कदम एक दूसरे की संस्कृति को जोड़ने वाला ही कदम है और ये कदम कुछ बुरा नहीं है। वैसे जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ दुनिया भर में एक हड़कंप सा मचा हुआ है और वो हड़कंप मचा हुआ है सोने की खरीद को लेकर। आखिर ताबड़तोड़ दुनिया सोना क्यों खरीद रही है, कौन है इसके लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार? स्क्रीन पर एक लिस्ट देख रहे हैं आप, जहां गोल्ड प्रोडक्शन को दिखलाया गया है। चाइना में 440 मीट्रिक टन गोल्ड का उत्पादन हुआ है, ऑस्ट्रेलिया 300, रूस 255, यूनाइटेड स्टेट 245, कनाडा 180, Peru 155, south Africa 145, Mexico 110, Uzbekistan 100, Brazil 85, Indonesia 80, Ghana 80, Papua New Guinea 60। ये जो डेटा बता रहे हैं, ये डेटा बता रहे हैं कि ये प्रोडक्शन होता है। और अभी इस लिस्ट में अगर भारत को देखेंगे तो 1 से 13 तक में कहीं नज़र नहीं आया। रिजर्व की बात करें तो इन देशों के पास अच्छे खासे रिजर्व भी हैं। चाइना के पास 2000 मीट्रिक टन का है, ऑस्ट्रेलिया के पास 9800, रूस के पास 5500, यूनाइटेड स्टेट के पास 3000, कनाडा के पास 2200, पेरू के पास 2300, साउथ अफ्रीका के पास 6000 और मैक्सिको के पास 1400, उज्बेकिस्तान के पास 1800, ब्राजील के पास 2400, इंडोनेशिया के पास 2500, घाना के पास 1000 और पापुआ न्यू गिनी के पास 1300। ये मीट्रिक टन इनके पास रिजर्व हैं। दुनिया में अगर बात करें टोटल गोल्ड रिजर्व के पैमाने की तो यहाँ आपको यूनाइटेड स्टेट मिलेगा एक नंबर पर, सबसे ज़्यादा गोल्ड रिजर्व रख रहा है 8133, और वहीं दूसरी तरफ दूसरे नंबर पर जर्मनी, तीसरे नंबर पर इटली, चौथे पे फ्रांस, पांचवें पे रूस, छठे पे चाइना, स्विट्जरलैंड, आठवें पे जापान और नौवें पर आपको 803 टन के साथ भारत देखने को मिलेगा। पर इधर बीच क्या हो रहा है, ताबड़तोड़ सोने की खरीदारी हो रही है और सोना डे बाय डे महंगा भी होता जा रहा है। कारण क्या है? कारण ये है कि यहाँ डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, सप्लाई उस हिसाब से नहीं हो रहा है पर डिमांड ज़रूर बढ़ रहा है। अगर हम डॉलर की मजबूती की बात करें तो ये जो ग्राफ देख रहे हैं आप, ये ग्राफ बता रहा है कि डॉलर काफ़ी हद तक यहाँ मजबूत होता हुआ दिख रहा है और डॉलर की वैल्यू जैसे जैसे मजबूत हो रही है वैसे वैसे दुनिया भर के देशों को टेंशन भी हो रही है। बात करें सबसे पहले शुरुआत टेंशन की किससे हुई है, तो शुरुआत हुई है रूस यूक्रेन युद्ध के बाद। 2020 के बाद चाइना के ऊपर भी कई सारे एक्शन लिए अमेरिका ने, और अमेरिका ने कई बार चाइना को ये समझाने की कोशिश कर दी कि कहीं अगला नंबर तुम्हारा ना हो। और जब चाइना ने ये देखा कि अगला नंबर हमारा हो सकता है, तो चाइना ने ऑफिशियली तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा सोना खरीदना शुरू कर दिया। 2022 में इसके पास 1948 टन थे। 2022 से लेकर 2024 के बीच में 314 टन की बढ़ोतरी देखने को मिली है। वैसे आपको बता दें 2024 में अभी फिलहाल 2024 खत्म नहीं हुआ है, पर यहाँ पर 372 टन की खरीदारी देखने को मिल रही है। चाइना का सेंट्रल बैंक भी अच्छे खासे गोल्ड रिजर्व को रख रहा है। चाइना के रिजर्व में भी अच्छा खासा है गोल्ड। कारण ये है कि कल की डेट में अगर अमेरिका किसी तरीके के प्रतिबंध लगाता भी है तो भी असर ना पड़े। भारत में भी एक चीज़ देखने को मिल रही है, भारत भी काफ़ी लंबे समय से अब सोना को खरीद रहा है और सोने की बड़ी मात्रा इसलिए भी खरीद रहा है कि भारत ने गोल्ड बॉन्ड को भी निकाला हुआ है और इसके तहत भारत भी अपनी इकोनॉमी को सुरक्षित रखना चाहता है, चाहे सिचुएशन कैसे भी हो। अभी फिलहाल के लिए अगर बात करें तो जब जब युद्ध होता है तब तब सोने के भाव भी बदलते चले जाते हैं और यही चीज देखने को मिल रहा है। पिछले एक साल में सोने ने जो धमाकेदार रिटर्न दिया है वो रिटर्न बहुत ज़्यादा बढ़ता चला जा रहा है। और अगर इस बार फिर इजराइल और ईरान का युद्ध होता है तो समझ लीजिए कि यहाँ पर और भी ज़्यादा बढ़ने वाले हैं सोने के दाम। यही वजह है कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब सोना खरीद भी रहे हैं। सोने के भाव बढ़ने की वजह से दुनिया भर में देश जो भी थोड़े संपन्न हैं वो और भी ज़्यादा सोना खरीद रहे हैं ताकि डॉलर से उन्हें मुक्ति मिले। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर ज़रूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।